नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jac board मैट्रिक इंटर परीक्षा परिणाम 30 जून से पहले। Jharkhand academy council jac board परीक्षा 24 मार्च से शुरू हो रही है। परीक्षा में राज्य भर से सात लाख परीक्षार्थी भाग लेंगे। इसमें दसवीं में चार और इंटरमीडिएट से तीन लाख बच्चे हैं। इस बार बोर्ड परीक्षा में कई नई चीज़ों को पहली बार शामिल किया जा रहा है। इनमें सबसे खास इस बार ओएमआर सीट पर भी परीक्षा होगी। इसके साथ इस बार मैट्रिक व इंटर की परीक्षा दो टर्म में आयोजित की जा रही है। दोनों टर्म की परीक्षाएँ एक साथ आयोजित की जाएँगी। इसके लिए कई स्तर से तैयारी की जा रही है। कोरोना के देखते हुए इस बार वीक्षक की संख्या से लेकर परीक्षा केंद्रों की संख्या बढ़ाई गई है। जैक 30 जून से पहले परीक्षा परिणाम जारी कर देगी। राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा क्लैट और जेई नीट की तैयारी कराएगी सरकार। Jharkhand सरकार सूबे के छात्र छात्राओं को विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराएगी। इसके तहत राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा एवं ओलंपियाड तथा क्लैट की विशेष कोचिंग कराई जाएगी। एनडीए के लिए भी तैयारी कराने का प्रस्ताव है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। अब इसे कैबिनेट से स्वीकृति के लिए प्रस्ताव पेश होगा। राज्य सरकार के आकांक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत सरकारी विद्यालयों में कक्षा सातवीं से लेकर दसवीं तक के छात्र छात्राओं को राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा, ओलंपियाड तथा ग्यारहवीं एवं बारहवीं के विद्यार्थियों को क्लैट की विशेष कोचिंग कराई जाएगी। स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे अभियान 24 मार्च को सीएम करेंगे शुभारंभ। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा 24 मार्च से स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे 2022 अभियान राज्य स्तर से प्रारंभ किया जा रहा है। इसके तहत जिला, प्रखंड और विद्यालय स्तर पर स्वच्छता से संबंधित गतिविधियां आयोजित की जाएंगी। सरकारी स्कूलों में 24 मार्च से 30 मार्च तक स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे अभियान चलेगा। इस दौरान स्कूलों में विभिन्न गतिविधियों का आयोजन होगा। स्कूलों को निर्देश दिया गया है कि गतिविधियों का आयोजन इस प्रकार करेंगे कि बच्चों के शैक्षणिक गतिविधियों में किसी प्रकार का प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़े। शिक्षक आवश्यकता अनुसार दैनिक समय सारणी में परिवर्तन कर सकते हैं। प्रत्येक गतिविधियों के लिए सभी शिक्षक आपस में कार्य आवंटित करेंगे। 24 मार्च को झारखंड बंद किया जाएगा। पिछड़ा वर्ग मोर्चा। पिछड़ा वर्ग संघर्ष मोर्चा के बैनर तले पिछड़ा वर्ग की विभिन्न जातियों के प्रतिनिधियों की संयुक्त बैठक रविवार को धुरवा स्थित विधायक क्लब सभागार में हुई। बैठक की अध्यक्षता पूर्व मंत्री सह मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष लालचंद महतो ने की। इसमें निर्णय लिया गया कि विभिन्न मांगों को लेकर Jharkhand सरकार का ध्यान आकृष्ट कराने के लिए 24 मार्च को झारखंड बंद किया जाएगा। साथ ही निर्णय लिया गया कि एक प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल, मंत्री रामेश्वर उरांव, राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश आदि से मिलकर अपनी मांग रखेंगे।
होली की तारीख को लेकर असमंजस खत्म। होली कब है इसकी तारीख को लेकर असमंजस की स्थिति बनी थी, लेकिन पंचांग को माने तो इस बार 17 मार्च गुरुवार को होलिका दहन है, लेकिन होली इसके एक दिन बाद 19 मार्च को मनाई जाएगी। पंचांग के अनुसार 17 मार्च को दोपहर एक बजकर एक मिनट के बाद से पूर्णिमा लग जाएगी, जो शुक्रवार को दिन के बारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेंगी। बता दें, पंडित कौशल कुमार मिश्रा ने कहा कि शुक्रवार को उदया तिथि में पूर्णिमा मिलने के कारण सारा दिन पूर्णिमा मान्य होगा। होलिका दहन के बाद प्रतिपदा तिथि में होली मनाई जाएगी। इस बार पूर्णिमा तिथि दो दिन होने के चलते शुक्रवार 18 मार्च को होली नहीं मनाई जा सकती। इस दिन स्नान दान की पूर्णिमा मनाई जाएगी। इसके अगले दिन 19 मार्च शनिवार को चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा को होली मनाई जाएगी। श्रावणी मेला से पहले बाबा मंदिर में दिखेगी कई बदलाव। महाशिवरात्रि के दिन बाबा मंदिर में शीघ्र दर्शनम कतार में हुई अफरा तफरी के बाद जिला प्रशासन ने व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए जोर शोर से काम शुरू कर दिया है। देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने बेहतर एवं सुलभ जलार्पण कराने की व्यवस्था को श्रावणी मेले से पहले विकसित करने के निर्देश दिए। इसको लेकर कई बार मंदिर आकर कार्यस्थल का निरीक्षण भी कर चुके हैं। बता दें, श्रावणी मेले से पहले बाबा मंदिर परिसर में व्यवस्था परिवर्तन की तैयारी चल रही है। इसमें मुख्य रूप से शीघ्र दर्शनम कतार को संचालित करने की व्यवस्था शामिल है। जानकारी के अनुसार सुविधा केंद्र को शीघ्र दर्शनम होल्डिंग पॉइंट के लिए उपयोग करने पर विचार हो रहा है। साथ ही यात्रियों की क्षमता का आकलन किया जा रहा है। गुमला के बिशुनपुर में नाबालिग से 10 युवकों ने किया सामूहिक दुष्कर्म। गुमला जिला के बिशुनपुर प्रखंड में शादी समारोह में भाग लेने पहुँची तेरह वर्षीय नाबालिग लड़की के साथ ओरिया गाँव के 10 युवकों ने सामूहिक दुष्कर्म किया है। पीड़िता सातवीं कक्षा की छात्रा है। पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर पूछताछ कर रही है। बताया जा रहा है कि गाँव में मड़वा का कार्यक्रम चल रहा था, जहाँ गाँव के नाबालिग लड़की दो छोटे बच्चों के साथ शादी कार्यक्रम में भाग लेने पहुँची थी। रात 11 बजे शादी समारोह से लड़की और उसके दो साथी अपने घर आने के लिए जैसे ही निकले, पहले से ही घात लगाकर बैठे गाँव के 10 युवकों ने नाबालिग लड़की को धर दबोचा। कोल्हान की तीन सौ पैंसठ सहिया को ई स्कूटर देगा Tata steel. Tata steel foundation Mansi project के तहत कोल्हान की तीन सौ पैंसठ सहिया को ई स्कूटर देगा। इसकी शुरुआत सरायकेला खरसावां जिला से हो रही है। रविवार को सरायकेला खरसावां जिला की 131 सहिया दीदियों के बीच ई स्कूटर दिया जा रहा है। जेपीएस सिस्टम से लैस इस ई स्कूटर से सहिया को दुर्गम इलाके में जाने में आसानी होगी। बता दें, टाटा स्टील पिछले चार माह से इस प्रोजेक्ट पर काम कर रही है।
कांग्रेस की हार की जिम्मेदारी लेते हुए दीपिका पांडे सिंह ने दिया इस्तीफा। कांग्रेस की राष्ट्रीय सचिव सह उत्तराखंड की सह प्रभारी दीपिका पांडे सिंह ने हार की जिम्मेदारी लेते हुए दोनों पदों से इस्तीफा दे दिया है। रविवार की सुबह उन्होंने इससे संबंधित ट्वीट करते हुए लिखा कि उत्तराखंड में कांग्रेस की हार की जिम्मेदारी लेते हुए राष्ट्रीय सचिव और उत्तराखंड की सह प्रभारी जैसे महत्वपूर्ण पदों से इस्तीफा देती हूँ। उन्होंने इसके साथ ही पार्टी नेतृत्व को राष्ट्रीय स्तर पर जिम्मेदारी देने के लिए धन्यवाद देते हुए लिखा है कि इससे मुझे राष्ट्रीय स्तर पर काम करने का अनुभव प्राप्त हुआ है। Jharkhand में कोरोना के 15 नए केस मिले हैं, जबकि 45 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 218 है। भारत में पंद्रह नए केस मिले हैं, जबकि पच्चीस सौ इक्यानवे मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या छत्तीस हज़ार चार सौ सड़सठ। नवोदय विद्यालय कक्षा नौ की परीक्षा 9 अप्रैल को। नवोदय विद्यालय में प्रवेश के इच्छुक छात्रों के लिए अच्छी खबर है। जिन छात्रों ने जवाहर नवोदय विद्यालय में प्रवेश परीक्षा के लिए अपना पंजीकरण कराया है, वे अपनी परीक्षा के लिए तैयार हो जाएं। कक्षा नौ की चयन परीक्षा 9 अप्रैल को होगी। इसके लिए जे एन वी एस टी ने एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। नवोदय विद्यालय में सत्र 2022-23 के लिए कक्षा नौ में प्रवेश के लिए परीक्षा के बाद आखिरी परिणाम जारी किया जाएगा। छात्र एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए यूजर आईडी के रूप में अपना पंजीकरण संख्या और पासवर्ड के रूप में जन्मतिथि का उपयोग करके प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। बालू घाटों के टेंडर में गड़बड़ी, एक हफ्ते में होंगे सुधार। Jharkhand राज्य खनिज विकास निगम की ओर से बालू घाटों के लिए टेंडर को लेकर हाई कोर्ट के अधिवक्ता राजीव कुमार ने मुख्य सचिव को पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है कि जेएसएमडीसी ने टेंडर जारी करने के बाद प्रक्रियाओं में बदलाव किया है। टेंडर नोटिस में जेएसएमडीसी ही तकनीक और वित्त बीड को अंतिम रूप देने वाली थी। इसमें बदलाव करते हुए बालू घाटों की तकनीकी बीड जेएसएमडीसी और वित्त बीड स्थानीय उपायुक्त को अंतिम रूप देने के लिए नया नोटिस जारी किया गया है। नियमानुसार यह गलत है क्योंकि टेंडर जारी करने वाली संस्था ही उक्त टेंडर को अंतिम रूप देगी। युवाओं ने मांगी नौकरी तो सीएम ने भाषा और खतियान में उलझा दिया। राज्यसभा सदस्य महेश पोद्दार ने राज्य सरकार पर आरोप लगाया कि सरकार ने उन्नीस सौ बत्तीस खतियान और भाषा विवाद को लेकर राज्य में एक नई जंग की शुरुआत कर दी है। शनिवार को मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि नई कंट्रोवर्सी क्रिएट कर राज्य को विकास से दूर किया जा रहा है। युवा जब रोजगार मांग रहे हैं तो उन्हें भाषा और खतियान के विवाद में बेवजह फंसा दिया गया है। बता दें, महेश पोद्दार ने राज्य सरकार के बजट में भी खामियां निकाली है।
Jharkhand में होली के दौरान सुरक्षा के लिए होमगार्ड किए जाएंगे तैनात। होली को लेकर Jharkhand के 24 जिलों में तैंतालीस सौ बीस होमगार्ड जवानों को तैयार हालत में रखने का निर्देश जारी किया गया है। एडीजी होमगार्ड सुमन गुप्ता ने सभी जिलों के समादेष्टाओं को पत्र लिखकर कहा है कि होली के दौरान विभिन्न जिलों में होमगार्ड जवानों की तैनाती विधि व्यवस्था में की जाती है। इसके मद्देनजर जवानों को तैयार रखना जरूरी है। जब गृह विभाग का आदेश जारी होगा तब होमगार्ड को विभिन्न जिलों में भेजा जा सकेगा। महिलाओं की सेहत सुधरी, एमएमआर में 10 अंकों की कमी। महिलाओं की सेहत की चिंता करने वाले लोगों के लिए अच्छी खबर है। Jharkhand में महिलाओं की सेहत में सुधार हुआ है। पूरे देश के साथ साथ Jharkhand में एमएमआर इकहत्तर से घटकर अब इकसठ हो गया है। इस तरह इसमें 10 अंकों की कमी आई है। पूरे देश में भी यह अनुपात 113 से घटकर 103 हो गया है। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया द्वारा इसी माह जारी सैंपल रजिस्ट्रेशन सर्वे एसआरएस की रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand में एमएमआर वर्ष 2017-19 के दौरान घटकर इकसठ हो गया है। इसका मतलब यह है कि एक लाख बच्चों के जन्म पर इतनी माताओं की मौत प्रसव के दौरान या इसके बाद हो जाती है। धान खरीद में नंबर वन रहा हजारीबाग। राज्य में पैक्सों के माध्यम से धान अधिप्राप्ति ऐसे तो 31 मार्च 2022 तक किया जाना है, मगर चालू माह के लगभग आधी अवधि होने तक अधिप्राप्ति का कार्य अधिकांशतः अपने अंतिम चरण में पहुंच चुका है। खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग से मिली जानकारी के अनुसार अब तक धान अधिप्राप्ति के मामले में हजारीबाग जिला राज्य भर में अव्वल चल रहा है। अद्यतन 12 मार्च तक मिली जानकारी के अनुसार हजारीबाग जिले में अब तक बीस हजार चार सौ अट्ठासी किसानों से अब तक आठ लाख छियासी हजार छः सौ अंठानवे क्विंटल धान की खरीदारी कर ली गई है। हजारीबाग के केरेडारी में गोलीबारी की घटना में दो मामले दर्ज। हजारीबाग जिला अंतर्गत केरेडारी थाना क्षेत्र में पिछले दिनों गोलीबारी घटना को लेकर दो अलग अलग मामला दर्ज हुआ है। गत 10 मार्च 2022 को गोलीबारी की घटना घटित हुई थी। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। पहला मामला पीड़ित भरत महतो के आवेदन पर हत्या करने की नीयत से गोलीबारी करने का मामला दर्ज किया गया है। Jharkhand के लोहरदगा में खेली जाती है ढेला मार होली। लोहरदगा के सेन्हा प्रखंड के बरही गांव में ढेला मार होली खेली जाती है। होली खेलने की यह खास परंपरा कई दशकों से चली आ रही है। इस खास होली को देखने हजारों की भीड़ उमड़ती है। बता दें, यहाँ के लोग वर्षों से होली की इस परंपरा का निर्वहन करते आ रहे हैं। बरही स्थित देवी मंडप के पास परंपरा के अनुसार होलिका दहन किया जाता है।
केंद्रीय राज्य मंत्री शांतनु ठाकुर पहुंचे बाबा नगरी। Jharkhand अलग हुए 20 साल हो गए, लेकिन अभी भी यह पिछड़ा है। जो भी विकास कार्य Jharkhand और संताल परगना में हुए हैं, भाजपा के शासनकाल में हुए हैं। केंद्रीय बंदरगाह, जहाज रानी और जलमार्ग मंत्रालय में राज्य मंत्री शांतनु ठाकुर ने ये बातें कही। राज्य मंत्री श्री ठाकुर रविवार देर शाम बाबा नगरी देवघर पहुंचे। वे सोमवार की सुबह बाबा बैद्यनाथ मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे। बता दें, केंद्रीय मंत्री ने कहा कि पिछले पाँच साल में भाजपा की सरकार में काफी विकास से काम हुए हैं। भगवान जगन्नाथ का नया रथ बनेगा। 16 साल बाद भगवान जगन्नाथ रथ यात्रा के लिए नया रथ बनने जा रहा है। इसके लिए सोमवार को पुरी से कारीगरों व तकनीकी टीम पहुंचेगी, जो रथ बनाने की योजना तैयार करेगी। यदि सब कुछ ठीक ठाक रहा तो दो साल बाद इस बार भगवान जगन्नाथ नए रथ पर सवार होकर मौसी बाड़ी जाएंगे। वैशाख शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि से इसका निर्माण शुरू होगा। आषाढ़ शुक्ल पक्ष द्वितीया को भगवान नए रथ से मौसी बाड़ी जाएंगे। इस बार रथ यात्रा एक जुलाई को है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.